इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रमण संस्कृति पाठशाला के प्रेरणा स्रोत एवं मार्गदर्शन स्वर्गीय पंडित श्री रतनलाल जी बैनाड़ा की पुण्य स्मृति में बैनाड़ा उद्योग लिमिटेड, आगरा।
श्रीमान नंदकिशोर, श्रीमती शांता देवी जैन पहाड़िया, प्रमोद नीना जैन, सुनील निशा जैन पुत्र पुत्रवधु, अंकित इति जैन पौत्र पौत्रवधु, अक्षत जैन पौत्र, आद्विक जैन आन्या जैन पड़पौत्र पड़पौत्री एवं समस्त पहाड़िया परिवार। Firm A R L Infratech limited, Akshat apartments private limited, Jaipur. Shriman Narendra Kumar ji, Shrimati Pushpa Devi ji, Shriman Suresh Kumar ji, Shrimati Lalita Devi ji, Shriman Pradeep Kumar ji, Shrimati Manju Devi ji, Shriman Anil Kumar ji, Shrimati Sanju Devi ji, Rehabari, Guwahati, Assam.
Shri Vijay Kasliwal, Shrimati Rekha Kasliwal, Lalit Barjatya, Sarika Barjatya, Imphal, Manipur.
जय जिनेन्द्र। नमिऊणवढमाणं परमपाणं जिणं तिसुद्धेण वोच्छामि रयणसारं सायारिणयार्धं मीणं। पंच परमेष्ठी भगवान की जय। द्वादशांग जिनवाणी माता की जय। आचार्य भगवंत श्री कुंद कुंद स्वामी महाराज की जय। आचार्य भगवंत श्री विद्यासागर जी महामुनिराज की जय। परम पूज्य गुरुदेव निर्यापक श्रमण मुनिपुंगव श्री sudha sagar ji maharaj की जय। अढ़ाई द्वीपस्थ समस्त महामुनिराजों की जय। आचार्य भगवान कुंद कुंद स्वामी महाराज इस रयणसार ग्रंथ में वर्णन कर रहे हैं, जो विषयों में आसक्त होता है वह कर्मों से बंधता है और जो विषयों से विरक्त होता है वो कर्मों से छूट जाता है। आज की कक्षा में हम उसके बारे में समझेंगे। आइए देखते हैं गाथा क्रमांक 126। णीय अपणाण झाण
नीय अपणाण जाणज
झयण सुहामिय रसायणं पाणं
जयण सुहामिय रसायण बाणं
मोतुणखाण सुहं
मोतुणखाण सुहं
जो भुंजै सोहु बहिरप्पा।
जो भुंजै सो बहिरप्पा।
बोलिए णीय अपणाण झाण झयण सुहामिय रसायणं पाणं मोतुणखाण सुहम जो भुंजई सोहु बहिरप्पा। आइए शब्दार्थ देखते हैं। णीय अपणाण झाण झयण सुहामीय रसायनम नाणम। जो अर्थात जो आत्मा क्या करता है? णीय अप, णीय अर्थात निज, अप मतलब आत्मा, निज आत्मा अर्थात अपनी आत्मा के, णाण अर्थात ज्ञान, अपनी आत्मा के झाण अर्थात ध्यान, और फिर वहां से निकलेगा अध्ययन अर्थात अध्ययन। जो मनुष्य, जो जीव अपनी आत्मा का ज्ञान और उसके साथ में ध्यान और अध्ययन रूपी सुहामीय, सुह अमीय, अमीय माने अमृत, सुख रूपी अमृत रूप जो रसायन है उसका पाणम अर्थात पान, उसको पीना। क्या मतलब? जो सुख रूपी अमृत है उस सुखा सुखामृत रूपी रसायन को पीकर के या पीने का आगे शब्द दिया गया है मौतूण अर्थात छोड़ करके। यहाँ किसकी चर्चा चल रही है? आचार्य महाराज यहाँ बहिरात्मा का लक्षण बता रहे हैं। कौन होते हैं बहिरात्मा? जो सुख रूपी अमृत का पान छोड़ करके, कौन से सुख रूपी अमृत का पान? अपनी आत्मा का सुख, आत्मा का ज्ञान, आत्मा का ध्यान, आत्मा का अध्ययन, उससे जो सुख मिलने वाला है उस सुख रूपी अमृत का पान छोड़ करके किसमें लगे हुए हैं? अखाण सुहम। मोत्तुण अखाण है, संधि विच्छेद करेंगे तो मोत्तुण अखाण निकलेगा। अखाण मतलब अक्षानाम, इंद्रियों के, सुहम माने सुख को। जो उस आत्मा के सुख को छोड़ करके, आत्मा के आनंद का त्याग करके अखाण सुहम अर्थात इंद्रिय सुख को भुंजदि अर्थात भोगता है, उस इंद्रिय सुख की ओर दृष्टि डालता है, उस इंद्रिय सुख को ही सुख मानता है और उसको प्राप्त करने के लिए दिन रात मेहनत करता है। सोहु बहुरप बहिरप्पा, सो मतलब वह आत्मा, हूँ मतलब निश्चय से, निश्चित रूप से बहिरप्पा बहिरात्मा होती है। कौन सी आत्मा बहिरात्मा होती है? सामान्य रूप से तो हम कह देते हैं जो मिथ्या दृष्टि है वो बहिरात्मा है, लेकिन उसकी धारणा कैसी है, वो कौन से सुख की ओर भाग रहा है? आचार्य महाराज कह रहे हैं वो इंद्रिय सुख की ओर भाग रहा है। आत्मा का जो शाश्वत सुख है, जो आत्मा का ज्ञान करने में, आत्मा में लीन होने में, आत्मा का ध्यान करने में, आत्मा का अध्ययन करने में, आत्म स्वभाव में लीन होने में जो सुख प्राप्त हो रहा है, जो सुख रूपी अमृत मिल रहा है, वो मूर्ख है उस अमृत को छोड़ करके और वो पंचेंद्रिय विषय भोगों के सुख की ओर भाग रहा है, जो निश्चित रूप से उसे और अधिक दुख ही देने वाले हैं। यही बहिरात्मा का लक्षण कहा गया है।
भैया जी, आत्म सुख और इंद्रिय सुख में क्या अंतर है?
आत्म सुख का मतलब है स्वाभाविक सुख जो आत्मा से उत्पन्न होने वाला है और उसकी अनुभूति अनुभव भी आत्मा करने वाला है। दूसरा है इंद्रिय सुख। यह इंद्रिय सुख है, अनुभूति भले ही आत्मा कर रहा है लेकिन इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त हो रहा है और इंद्रियों के विषय शाश्वत नहीं होते, इंद्रियों के विषय स्वाभाविक नहीं होते, ये पराधीन होते हैं। आत्म सुख के आनंद की क्या चर्चा करें। पंडित दौलत राम जी ने लिखा है छेड़ाला में, यो चिंत्य निज में थिर भये तिन अकथ जो आनंद लयो, सो इंद्र नाग नरेंद्र वा अहमिंद्र के नाही कहो। हम इंद्रिय सुख की ओर भागते हैं, हम पंचेंद्रिय विषय सुखों को प्राप्त करने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन पंडित जी यहाँ पर कह रहे हैं इस प्रकार आत्म स्वभाव का चिंतन करके अपनी आत्मा में लीन होने पर जो आनंद की प्राप्ति होती है वह आनंद, वह सुख इंद्र, नागेंद्र, अहमिंद्र, सर्वार्थ सिद्धि के देव जो एक भवावतारी है, अगले भव में मोक्ष जाने वाले हैं, उनके भी वो सुख नहीं है, उन्हें भी वो आनंद नहीं है। क्यों? क्योंकि वो भी इंद्रिय सुख के अधीन हैं। और यहाँ जो मुनि महाराज हैं वो आत्म सुख में लीन हो रहे हैं। और शाश्वत आत्म सुख की अगर हम बात करें तो वो तो सिद्ध भगवान अष्ट कर्मों से रहित होकर के हमेशा हमेशा के लिए उस अव्याबाध अनंत सुख का उपभोग कर रहे हैं। वही आत्मसुख शाश्वत सुख कहलाता है। बहिरात्मा जीव उन सुखों को, इंद्रिय सुखों की ओर दृष्टि डालता है। वास्तव में ये इंद्रिय सुख कैसे हैं, इसको आचार्य महाराज अगली गाथा में स्वयं कह रहे हैं। आइए देखते हैं। किम पाय फलम पक्कम
किं पाय फलं पक्कं
विषमिश्रित मोद गिंद वारुण सोहम, मोद गिंद वारुण सोहम, जिह्व सुहम दिट्ठिपियम,
विषमिस्सिदमोदगिन्दवारुणसोऽहं जिह्वसुहं दिट्ठिपियं
जहतः जाणख सोखम पी।
जहतः जाणक्खसोखम्पि।
बोलिए, किम पाय फलम पक्कम विषमिश्रित मोद गिंद वारुण सोहम, जिह्व सुहम दिट्ठिपियम, जहतः जाणख सोखम पी। आइए शब्दार्थ देखते हैं। किम्पाय फलम, उसके पहले यहाँ अन्वय में दिया हुआ है जह मतलब जिस प्रकार, पक्कम किम्पाय फलम पका हुआ किम्पाक फल, एक ऐसा फल जो दिखने में बहुत सुंदर हो, खाने में भी बहुत मीठा हो, लेकिन जहर के जैसा होता है, जिसको खाने से जहर के समान मृत्यु हो जाती है, ऐसा वह किंपाक फल, पका हुआ किंपाक फल। आगे कह रहे हैं विष मिश्रित मोद गिंद वारुण सोहम। विष मिश्रित, विष मिश्रित, जहर से मिला हुआ, जहर मिला हुआ मोद अर्थात मोदक लड्डू। किसी लड्डू में यदि जहर मिला दिया जाए, दिखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, लेकिन उसको ग्रहण करने से मृत्यु हो जाएगी। आगे कह रहे हैं गिंद वारुण सोहम इंद्रायण फल, जो कैसा है, वारुण सोहम, जो दिखने में भले ही सुंदरता शोभा को प्राप्त है, लेकिन वह इंद्रायण फल भी कैसा होता है, किंपाक फल के समान होता है। फल के भेद हैं ये सब, किंपाक फल, इंद्रायण फल, ये संसार में पाए जाते हैं और इनको देखने में ये बड़े सुंदर लगते हैं, लेकिन जब इनका भक्षण करते हैं तो वह खाने वाला मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। जो व्यक्ति देख करके उसके रूप को आकृष्ट होकर के, उसकी सुगंध से बड़ा आकर्षित होकर के स्वाद से लिप्त हो जाता है, उस लिप्सा में फंस जाता है, उस स्वाद के कारण से, चक्षु इंद्रिय की लोलुपता के कारण से उसको खा लेता है, वो अपने प्राणों से हाथ धो देता है, वो मरण को प्राप्त हो जाता है। तो ये इंद्रिय सुखों की उपमा आचार्य महाराज इन फलों से कर रहे हैं, जहाँ मतलब जैसे पक्कम किंपाक फलम, पका हुआ वह किंपाक फल, जैसे विष मिश्रित मोद, विष मिश्रित जहर मिला हुआ वह लड्डू, जैसे गिंद वारुण सोहम, वह इंद्रायण फल जो दिखने में बड़ा सुंदर लग रहा है। ये सब फल दिखने में सुंदर होते हैं, परंतु साथ में जिह्व सुहम, जिह्वा को सुख देते हैं, रसना इंद्रिय को बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन रसना इंद्रिय को बड़े अच्छे लगने के साथ साथ आगे करें दिट्ठी पियम, दिट्ठी माने दृष्टि को भी प्रिय होते हैं, आंखों को भी बहुत सुंदर लगते हैं, बड़े मनोहर लगते हैं। ऐसे ये फल खाने से मृत्यु को प्राप्त वह जीव हो जाता है। तह उसी प्रकार अख सोखम पी जाने, अख सोखम अर्थात अक्ष सुख को, इंद्रियों के सुख को भी ऐसा ही जानना चाहिए। कैसा जानना चाहिए? इंद्रिय सुख जो दिखने में बड़ा सुंदर हो, जो स्वाद में बड़ा मधुर हो, लेकिन ग्रहण करने पर निश्चित रूप से वह आत्मा संसार संसार में भटकती रहती है, वह इंद्रिय सुख कभी पूर्ण नहीं हो पाता है। शांत कहा गया है, अंत से युक्त कहा गया है, दुख ही दुख देने वाला है, ऐसा वह इंद्रिय सुख है। इसलिए आचार्य महाराज कह रहे हैं, क्योंकि पिछली गाथा में कहा था कि बहिरात्मा जीव उस आत्म सुख को छोड़ करके इंद्रिय सुख को प्राप्त करने की भावना रखता है, तो आचार्य महाराज समझा रहे हैं, देखो तो ये इंद्रिय सुख कैसा है। ये इंद्रिय सुख ऐसे विषैले फलों जैसा है जिसको ग्रहण करने से आदमी की मृत्यु हो जाती है। ऐसे ही जो इंद्रिय सुख की ओर भागते हैं वो संसार में ही भटकते रहते हैं।
भैया जी, यहाँ इंद्रिय सुख को इस तरह की उपमा क्यों दी गई है?
वैराग्य भावना में हम पंक्तियाँ पढ़ते हैं, जो जो भोग संयोग मनोहर मन वांछित फल लावे, तृष्णा नागिन त्यों त्यों डंके लहर जहर की आवे। ये तृष्णा रूपी जो नागिन है, जैसे जैसे वह जीव उसके पास में जाता है उसको लहर जहर की आवे। कहने का तात्पर्य है ये भोग उस विष के समान ही तो हैं। आचार्यों ने विषय भोगों को, पंचेंद्रिय विषय सुखों को एक विष की उपमा दी है, एक सर्पिणी की उपमा दी है, नागिन की उपमा दी है। दिखने में तो बहुत अच्छे लग रहे हैं ये फल, खाने में भी बहुत मधुर हैं, लेकिन जब इनका भक्षण करते हैं तो वह जीव मरण को प्राप्त हो जाता है। ठीक उसी प्रकार जब यह जीव आत्म सुख को छोड़ करके, आत्म स्वभाव को छोड़ करके, आत्मा का ज्ञान नहीं करके मात्र इंद्रिय सुख में उलझ जाता है। मुझे बहुत अच्छा खाने को चाहिए, चाहे भक्ष्य हो चाहे अभक्ष्य हो, मुझे मतलब नहीं है, चाहे वेज हो चाहे नॉन वेज हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे तो बहुत अच्छा खाना है, अपने शरीर को सुंदर दिखाना है, अपने शरीर को बलिष्ठ बनाना है, अपनी आंखों से अच्छा अच्छा सुंदर सुंदर रूप देखना है, चाहे वो गंदा चित्र क्यों ना हो, चाहे अश्लील भी क्यों ना हो, मुझे तो कानों से बुरा संगीत सुनना है, अपनी प्रशंसा सुननी है। स्पर्शन इंद्रिय की लोलुपता में वो ये नहीं सोचता है कि मैं किसके साथ में काम वासना कर रहा हूँ, मैं कहाँ जा रहा हूँ, मेरा चरित्र का पतन हो रहा है। वो सिर्फ अपने पंचेंद्रिय विषय भोगों की इच्छा पूर्ति में ही लगा रहता है। और यही स्थिति संसार में जीवों की हो रही है और इसी कारण से संसार का परिभ्रमण रुकता नहीं है। वह जीव निरंतर कर्म का बंध करता करता संसार में भटकता रहता है। इसलिए आचार्यों ने यहाँ पर इन इंद्रिय सुखों को इन फलों के समान बताया है। जैसे जो अंतरात्मा नहीं है, जो ज्ञानी नहीं है, समझदार नहीं है, वो अज्ञानी क्या करता है?
रूप देख करके आकृष्ट हो जाता है, जबकि वो ये नहीं जानता इस रूप के पीछे शाश्वत सुख नहीं है। वो तो बस सुंदर रूप देखा, अच्छा सुगंध देखा, अच्छा स्वाद देखा और उसके पीछे अपना भाव लगा देता है। यही उस बहिरात्मा जीव की परिणति होती है, इसीलिए वह संसार में भटकता रहता है। आचार्यों ने शास्त्रों में क्या लिखा है? इंद्रिय सुख कैसा होता है? संसार का सुख कर्म परवशे शांते दुखेरंतरितोदये पाप बीजे सुखे नास्था श्रद्धाना कांक्षणा स्मृता। ये श्लोक दिया तो निकांक्षित अंग में है, लेकिन इसमें सुख के बारे में बताया है, इंद्रिय सुख के बारे में। कैसा है ये? कर्मों से पराधीन है। जब साता वेदनी का उदय आएगा तभी सुख मिलेगा, जब असाता का उदय आएगा तो सुख नहीं दुख मिलने वाला है। अंत से युक्त है, दुखों से बाधित है, पाप का बीज है। वास्तव में ये इंद्रिय सुख, सांसारिक सुख ऐसा ही है। बहिरात्मा जीव तो ऐसे सुख के प्राप्ति की ओर दौड़ लगाता है। मुझे धन संपत्ति वैभव चाहिए, क्यों? उसमें उसको सुख नजर आ रहा है। मुझे बहुत सुंदर रूप, सुंदर स्त्री, सुंदर पुत्र, मकान, धन संपत्ति, गाड़ी घोड़ा बंगला सब चाहिए मुझे, क्यों? उसका भाव, उसकी दृष्टि उसमें आ रही है, वो उसको सुख मान रहा है। लेकिन ये शाश्वत सुख नहीं है, ये क्षणिक सुख है। जब ये वस्तुएं नष्ट होती है, दूर जाती है, तो उसे बहुत दुख होता है। वो आत्म सुख को नहीं पहचान पाता है, इसीलिए वो बहिरात्मा कहलाता है। आज की कक्षा में हमने जो दो गाथाएं पढ़ी उससे यही समझना है, हमें इस इंद्रिय सुख की ओर दृष्टि नहीं डालना, हमें आत्म सुख की ओर जाना है। आत्मा का ज्ञान, आत्मा का ध्यान, आत्मा का अध्ययन करके उस शाश्वत सुख को प्राप्त करना है। हम सब इंद्रिय सुख से दूर हों और आत्म सुख की ओर आगे बढ़ें, इसी मंगलमय भावना के साथ बोले द्वादशांग जिनवाणी माता की जय। जय जिनेन्द्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक थे Shraman Sanskrti Pathshala के प्रेरणा स्रोत एवं मार्गदर्शन स्वर्गीय पंडित श्री रतनलाल जी बैनाड़ा की पुण्य स्मृति में बैनाड़ा उद्योग लिमिटेड, आगरा।
श्रीमान नंदकिशोर, श्रीमती शांता देवी जैन पहाड़िया, प्रमोद नीना जैन, सुनील निशा जैन पुत्र पुत्रवधु, अंकित इति जैन पौत्र पौत्रवधु, अक्षत जैन पौत्र, आद्विक जैन आन्या जैन पड़पौत्र पड़पौत्री एवं समस्त पहाड़िया परिवार। Firm A R L Infratech limited, Akshat apartments private limited, Jaipur. Shriman Narendra Kumar ji, Shrimati Pushpa Devi ji, Shriman Suresh Kumar ji, Shrimati Lalita Devi ji, Shriman Pradeep Kumar ji, Shrimati Manju Devi ji, Shriman Anil Kumar ji, Shrimati Sanju Devi ji, Rehabari, Guwahati, Assam.
Shri Vijay Kasliwal, Shrimati Rekha Kasliwal, Lalit Barjatya, Sarika Barjatya, Imphal, Manipur.